स्वागत है आपका मेरे चैनल commerce guruji पर। और जो हमारा चैप्टर चल रहा था Staffing, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने वहाँ रिक्रूटमेंट सीख लिया था, सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट सीख लिया था। आज की वीडियो हम सीखने वाले हैं सिलेक्शन, सेकंड पॉइंट Staffing का सेकंड पॉइंट सिलेक्शन। सिलेक्शन क्या है? सिलेक्शन का मतलब है, selection can be defined as discovering most promising and most suitable candidate to fill up the vacant job position in the organisation. यानी कि सिलेक्शन का मतलब है कि हम डिस्कवर करते हैं जो इंसान ज़्यादा सुटेबल हो, हमारी जॉब पर ज़्यादा अच्छे से सूट करे, उसको सिलेक्ट करने के लिए। तो इसकी भी एक प्रोसेस होती है। जैसे ही रिक्रूटमेंट फंक्शन एंड होता है, आपके पास काफ़ी सारी एप्लीकेशन आती हैं और वहीं से हमारी सिलेक्शन शुरुआत हो जाती है। सबसे पहला होता है, ये मैं पॉइंट बाय पॉइंट समझाता हूँ। सबसे पहले होता है हमारा प्रीलिमिनरी स्क्रीनिंग। इसमें क्या होता है, इसमें देखा जाता है कि जो भी अनक्वालिफाइड इंसान है या ऐसा कैंडिडेट है जो उस इंफॉर्मेशन के मुताबिक ही सही नहीं है, जो इंफॉर्मेशन चाहिए वो है ही नहीं, तो उसको यहीं पर बाहर कर दिया जाता है। एंड द सेकंड वन फिर होता है सिलेक्शन टेस्ट। सिलेक्शन टेस्ट में क्या होता है, एक रिटन टेस्ट होता है जिसमें फाइंड आउट किया जाता है कि उस पर्सन की प्रैक्टिकल नॉलेज कैसी है। इसके कुछ टाइप ऑफ टेस्ट होते हैं जो डिपेंड करते हैं हमारी कि ऑर्गेनाइजेशन की रिक्वायरमेंट क्या है। बेसिकली ये कुछ टाइप्स के टेस्ट होते हैं जो हर ऑर्गेनाइजेशन में, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में होते हैं। एक होता है इंटेलिजेंस टेस्ट, जिसे हम कहते हैं आईक्यू। इसमें क्या होता है, ये एक तरीके का साइकोलॉजिकल टेस्ट होता है जो मेजर करता है कि जो पर्सन है उसका इंटेलिजेंट टेस्ट कैसा है, उसकी इंटेलिजेंसी लेवल कैसा है। इसमें जज करी जाती है पर्सन कितनी जल्दी डिसीजन ले पा रहा है, कितनी जल्दी जजमेंट कर पा रहा है। सेकंड होता है एप्टीट्यूड टेस्ट। इस टेस्ट में कंडक्ट किया जाता है कि एक चीज को लर्न करने में वो कितना जल्दी पोटेंशियल दिखाता है, कितनी जल्दी वो नई स्किल्स को सीख रहा है, कितनी जल्दी न्यू मेथड को ऑब्जर्व कर रहा है। इसमें हमें पता पड़ता है कि फ्यूचर में वो कैंडिडेट कैसा परफॉर्म करेगा। थर्ड होता है पर्सनैलिटी टेस्ट। इसमें कंडक्ट किया जाता है कि इंसान का बिहेवियर कैसा है, उसका इंटेलिजेंस, एप्टीट्यूड, एटीट्यूड रिलेट करता है कि हमारा कैंडिडेट का वही इंटरेस्ट है या नहीं, उसका हमारी कंपनी से कैसा अप्रोच रहेगा, पॉजिटिव या नेगेटिव। फिर आता है ट्रेड टेस्ट। ट्रेड टेस्ट में चेक किया जाता है कि अभी उसके पास क्या काबिलियत है। आपने बहुत सारी मूवीज में देखा होगा कि ये लो पेन और बेच के दिखाओ, और वो हल्ला मचाता है, सर मैं बहुत गरीब हूँ, तो वहाँ पर सेल हो जाता है। उसे हम कहते हैं ट्रेड टेस्ट। ट्रेड टेस्ट और एप्टीट्यूड टेस्ट में डिफरेंट क्या है, ये हमें हेल्प करता है कि हमारा जो पर्सन है जो हम सिलेक्ट करना चाह रहे हैं उसका प्रेजेंट में स्किल क्या है, ताकि हम आगे चल के उसे वैसे निखार सकें। लास्ट आता है इंटरेस्ट टेस्ट। इंटरेस्ट टेस्ट का मतलब क्या होता है कि जिस टाइप की जॉब हमने उसे ऑफर करी है, क्या उसमें उसे रियल में इंटरेस्ट है या नहीं। थर्ड आता है उसके बाद एम्प्लॉयमेंट इंटरव्यू।
सारे टेस्ट को पास करने के बाद जो कैंडिडेट जो क्वालिफाई हुआ है इंटरव्यू के लिए, उसका एक फाइनल इंटरव्यू होता है जिसमें हमारी कंपनीज के बड़े-बड़े एक्सपर्ट बैठते हैं। The consultant who are specialist in their field ask question from the candidate to test his professional और स्पेशलाइज्ड नॉलेज। जो भी हमारी कंपनी के बड़े-बड़े कंसल्टेंट होते हैं, स्पेशलिस्ट होते हैं अपने अपने फील्ड में, वो लोग इस इंटरव्यू को लेते हैं और टेस्ट करते हैं कि कैसा पर्सन है प्रोफेशनल और स्पेशलिस्ट के लिए। देन उसके बाद रेफरेंस चेक किया जाता है कि उसकी जो एप्लीकेशन है वो किसने दी है, किसी ने रेफर तो नहीं करी, अगर वो इंटरव्यू क्वालिफाई कर लेता है तो। फिर आपका सिलेक्शन लिया जाता है, आपके टेस्ट को देखकर, आपके इंटरव्यू को देख के, आपके रेफरेंस को चेक करते हुए लिया जाता है आपके ऊपर डिसीजन। देन आपके बाद होता है उसका मेडिकल एग्जाम। अपॉइंटमेंट लेटर देने से पहले उसको मेडिकल फिटनेस टेस्ट के लिए भेजा जाता है, जहां पे हमारी कंपनीज होते हैं उन्होंने अपने ही कुछ डॉक्टर्स अपॉइंट करे होते हैं इस टेस्ट को करवाने के लिए, और वो एक कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है हॉस्पिटल और कंपनी के बीच। ये सारे टेस्ट पास करने के बाद ही आप सब <laughs> देख रहे होंगे वैसे ही जॉब लगती नहीं है, और लगती भी है तो ये भगवान <laughs> गलती से आ गया। जॉब ऑफर दिया जाता है। अगर आप जो भी पर्सन मेडिकल टेस्ट को पास कर लेता है देन फाइनली उसे जॉब लेटर दिया जाता है, अपॉइंटमेंट लेटर जिसे कहते हैं, उसमें टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं और एक रीजनेबल टाइम होता है कि आपको कब तक ज्वाइन करना है, और जब ज्वाइन कर लिया जाता है तो वो हमारा कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट हो जाता है। कितना पैसा मिलेगा, कब काम करना है, कितना अलाउंसेंस होगा, कितने घंटे का वर्क होगा, क्या नियम है, ये सारी चीज़ हमारी किसकी है, सिलेक्शन प्रोसेस की। देन आपको ये एक परफॉर्मा सा बना हुआ दे रखा है, रिक्रूटमेंट और सिलेक्शन दोनों चीज़ों का। अब सर रिक्रूटमेंट हो गया और सिलेक्शन भी हो गया, अब क्या होगा, अब ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। ट्रेनिंग का मतलब देखो, ट्रेनिंग और डेवलपमेंट में फ़र्क क्या है। जब भी आपको ट्रेनिंग दी जाएगी तो वो किसी भी एक फील्ड को अच्छा करने के लिए दी जाएगी। आप क्रिकेट की ट्रेनिंग ले रहे होंगे, आप जिम की ट्रेनिंग ले रहे होंगे, आप पढ़ाई की ट्रेनिंग ले रहे होंगे, आप डांस की ट्रेनिंग ले रहे होंगे, आप सिंगिंग की ट्रेनिंग ले रहे होंगे। लेकिन जब डेवलपमेंट होता है तो वो ओवरऑल होता है। तो ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट में क्या है, training means equipping the employee with the required skill to perform the job. The candidate are sent for training so that they can perform the job in the expected manner. आपने देखा कि जीएसटी आ गया, अब जो एम्प्लॉय को जीएसटी आता ही नहीं था उनको जीएसटी की ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी कैसे वर्क करते हैं, तो उसके बाद वो ट्रेनिंग लेंगे, फिर वापस से कंपनी में जॉब करेंगे, उसको तो हम ट्रेनिंग कहते हैं। लेकिन डेवलपमेंट क्या है, development refer to overall growth of the employee. Employee की पूरी जो डेवलपमेंट है उसकी पर्सनल ग्रोथ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है एक सक्सेसफुल एम्प्लॉय बनने के लिए, एक डेवलपमेंट के लिए। देखिए, If an accountant is sent to learn the new software for accounting to prepare the book of account more fast and accurate, this is called training. एक अकाउंटेंट को नया सॉफ्टवेयर आया मार्केट में, उस नए सॉफ्टवेयर को लर्न करने के लिए भेजा गया है ताकि वो और फास्ट और एक्यूरेट हमारे अकाउंट को मैनेज करे, इसको तो हम ट्रेनिंग कह रहे हैं।
Whereas if he send for orientation program to improve his motivation and conceptual skill, इसको हम क्या कहेंगे? डेवलपमेंट। सर इसकी नीड क्या है भाई, नीड और बेनिफिट क्या है? सबसे पहला reduce learning time. A trained employee take less time in learning the job as compare to untrained employee. अगर आपका एम्प्लॉय ट्रेन है तो वो किसी भी चीज को लर्न करने में कम समय लेगा as compare to untrained employee. Performance अच्छी रहेगी, उसका एटीट्यूड फॉर्म होगा, है ना। तो ये सारी चीजें दे रखी हैं। अब इसमें जो मेन आता है वो आता है यहाँ मेथड्स ऑफ ट्रेनिंग। दो आपके मेथड्स हैं, एक होता है आपका ऑन द जॉब ट्रेनिंग और एक होता है आपका off the job training. On the job training का मतलब क्या होता है कि when the employees are train while they are performing the job then it is known as job training. जब जो एम्प्लॉय है वो जब ट्रेन करे जा रहे हैं, जब वो जॉब भी परफॉर्म करने साथ साथ, उसको हम कहते हैं जॉब ट्रेनिंग। इस मेथड में जो एम्प्लॉय होता है वो लर्न करता है, कुछ ना कुछ करने से ही सीखता है। दिस मेथड, ये मेथड यहाँ सुटेबल है जब आप कोई टेक्निकल जॉब कर रहे हैं और आपके पास एडवांटेज हो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम से सीखने का। प्रैक्टिकल करो, सीखो, ठीक है ना। ऑफ द जॉब में जैसे इसका उल्टा, जो हमारा ट्रेनी है, जो हमारे सीखने वाला एम्प्लॉय है, वो जॉब से अलग जाके अपने आप को आराम देके, अपने आप को ब्रेक देके सीखता है, किसी सेमिनार से सीखता है, कॉन्फ्रेंस में सीखता है, उसे हम ऑफ द जॉब कहते हैं। तो कौन-कौन से ऑन द जॉब और ऑफ द जॉब होते हैं? सबसे पहला आता है आपका अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम या training. Workers seeking to enter skill job, ये वो वर्कर हैं जो कोई स्किल जॉब करना चाहते हैं, उनको हम अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग में भेजा जाता है, ये ऑन द जॉब में आता है। एक मास्टर होता है, जो चीज़ आप सीखना चाह रहे हो उसमें जो मास्टर है वो आपको वो सिखाता है। बेसिकली ये जो जॉब होती है वो ऑब्जर्व करता है परफॉर्म करते हुए। When the learner learns all the skill, slowly he start taking up the job step by step and master worker become the observer. For example, आप किसी भी चीज़ की ट्रेनिंग लेना चाह रहे हो, आप इलेक्ट्रीशियन, आप प्लम्बर, आप आयरन वर्कर बनना चाह रहे हो, तो इस फील्ड में जो मास्टर होता है उससे पहले सीखते हैं। धीरे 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 मास्टर अपनी जगह से हटता है और आपको लगा के देखता है कि आप वैसा काम कर पा रहे हो या नहीं। इंटर्नशिप, इंटर्नशिप एक एग्रीमेंट होता है प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट और कॉर्पोरेट सेक्टर के बीच, जहां पर जो प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट है वो अपने कुछ स्टूडेंट्स काफ़ी कंपनीज में भेजते हैं प्रैक्टिस करने के लिए, नॉलेज गेन करने के लिए, एक्वायर करने के लिए। Under this training program, the organization get people with fresh idea and latest knowledge and the company have to pay very less amount of salary which is called stipend. आपने देखा होगा एमबीए करते हैं ट्रेनिंग पे जाते हैं, सीए करते हैं ट्रेनिंग पे जाते हैं, सीएस करते हैं ट्रेनिंग पे जाते हैं, है ना। तो वो हमारा होता है इंटर्नशिप। तीसरा आता है आपका इंडक्शन और ओरिएंटेशन प्रोग्राम। इंडक्शन और ओरिएंटेशन का मतलब क्या होता है, एक प्रोसेस होती है जिससे हम रिसीव करते हैं या वेलकम करते हैं एम्प्लॉय को when he first join the company and giving हम the basic information he need to settle down quickly and helping and start work. जब भी आप किसी कंपनी में पहला दिन है, दूसरा दिन है, आपको एक सेमिनार टाइप का, एक लेक्चर टाइप का दिया जाएगा कि आप यहाँ काम करेंगे, ऐसे काम करेंगे, हमारी कंपनी इतने सालों से ये काम कर रही है, इसका ये टारगेट है, ये नए लोग हैं, ये पुराने लोग हैं, ये इतने बड़े लोग हैं, उन्होंने ये अचीव किया, उस सबको इंडक्शन और ओरिएंटेशन ट्रेनिंग कहते हैं, ठीक है ना। तो ऑफ द जॉब में आता है आपका वेस्टिबुल स्कूल। वेस्टिबुल स्कूल का मतलब होता है कि जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करना चाह रहे हैं, जिस चीज पर आप काम करना चाह रहे हैं, उसके कुछ डमी प्रोडक्ट होते हैं। जनरली जो आपकी मशीन होती है वो एक्सपेंसिव होती है, जो कि एम्प्लॉय काम करता है। तो एम्प्लॉय चाहता है कि भाई डायरेक्ट उस मशीन पे काम करने से पहले मैं एक डमी मॉडल को देखूं, उसी मशीन जैसा, उस पर सीखूं और सीखने के बाद मैं वहां जाऊं। Sometimes the accountant who have to make entry inventory register or cashier, they are first supplied the duplicate register with the same column in original and. कभी कभार जो अकाउंटेंट जो आगे कंपनी में अकाउंटिंग करेगा, बड़े-बड़े रजिस्टर मेंटेन करेगा, वो घर पे रजिस्टर मेंटेन करता है और सीखता है, उसके बाद अप्लाई करता है, उसे हम कहते हैं वेस्टिबल स्कूल। तो यहाँ पर आपका ये जो Staffing का चैप्टर है वो फिनिश होता है। I hope आपको कोई भी डाउट नहीं होगा, लेकिन फिर भी अगर डाउट आ जाता है, भाई बच्चे हैं, आता ही है, जाहिर सी बात है, तो मुझे बताइएगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा, व्हाट्सएप पर बताइएगा। उसके बाद अगली वीडियो में हम करेंगे हमारा चैप्टर नंबर 7 डायरेक्टिंग। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें, और अगर तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.